दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel be your money manager और आपके फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने से जुड़ी एक और जानकारी के साथ हाजिर हूं मैं, यानी आपका मनी मित्र रजनीश खान। दोस्तों, हम पैसा बचाने के लिए, पैसा से पैसा बनाने के लिए कई निवेश साधनों जैसे bank savings account, bank FD, bank RD, post office savings account, post office FD, post office RD, PPF, Sukanya Samriddhi Yojana, POMIS, Kisan Vikas Patra, share बाजार, म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस वगैरह में निवेश करते हैं। जब हम पैसे लगाते हैं तो हमसे नॉमिनी का नाम मांगा जाता है। नॉमिनी वो होता है जब पैसे लगाने वाले न रहे तो उसको पैसा दिया जा सके, मतलब निवेश करने वालों के न रहने पर जिसको पैसा दिया जा सके वो नॉमिनी होता है। इसलिए जब भी हम निवेश करते हैं तो नॉमिनी का नाम मांगा जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि कई लोग नॉमिनी का नाम नहीं देते हैं, जिससे जब निवेश करने वालों की मृत्यु हो जाती है तो फिर वो पैसा यूं ही पड़ा रहता है, या फिर जो कानूनी वारिस होते हैं उनको वो पैसा निकालने में काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है, काफ़ी जटिल प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है, काफ़ी डॉक्यूमेंट्स बनाने पड़ते हैं, काफ़ी लंबा वक्त लग जाता है। अगर पोस्ट ऑफिस में किसी का पैसा जमा है और उसकी अचानक मौत हो गई है तो उसका पैसा निकालना अब आसान बना दिया गया है। पोस्ट ऑफिस सेविंग्स कई तरह के होते हैं, जैसे post office savings account, post office FD, post office RD, PPF यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड, हिंदी में सार्वजनिक भविष्य निधि कहते हैं, Sukanya Samridhi Scheme, Kisan Vikas Patra यानी KVP, पीओएमआईएस यानी post office monthly income scheme, इसके अलावा NSC यानी सेविंग नेशनल सेविंग्स सर्टिफिकेट यानी राष्ट्रीय बचत पत्र और वरिष्ठ नागरिक सेविंग्स स्कीम यानी एससीएसएस जैसी कई योजनाएं हैं, जिसमें अगर किसी ने पैसा लगाया और उसकी मौत हो गई है लेकिन उसने ना ही नॉमिनी का नाम दिया है और न ही उसकी कोई वसीयतनामा है, तो वहां से अब पैसे निकालना आसान बना दिया गया है। चलिए अब हम पूरी खबर पर बढ़ते हैं। आपको बता दूं कि पोस्ट ऑफिस में नौ हजार से ज्यादा, नौ हजार करोड़ से ज्यादा रुपये ऐसे पड़े हुए हैं जिसका कोई दावेदार नहीं है। तो अगर आपको मालूम है कि आपके किसी सगे संबंधी का पैसा बेकार पड़ा हुआ है तो आप उन पैसों पर दावा कर सकते हैं, भले ही उन्होंने नॉमिनी का नाम नहीं दिया है। तो चलिए, खबर यह है कि पोस्ट ऑफिस सेविंग्स स्कीम के नियमों में नए बदलाव किए गए हैं। अब किसी व्यक्ति की मृत्यु होने पर उसकी पोस्ट ऑफिस सेविंग्स स्कीम के पैसों पर दावा करने के नियमों को आसान कर दिया गया है। अब अगर मृतक ने किसी को नॉमिनी नहीं बनाया है या कोई कानूनी सबूत नहीं है तो भी उसके इन्वेस्टमेंट को पाना आसान होगा। नए नियम में पोस्ट ऑफिस सेविंग्स स्कीम में किसी मृतक के पैसों पर दावा करने के लिए विभिन्न अथॉरिटीज की ताकत में सुधार किए गए हैं, यानी काफी अधिकार दिए गए हैं अलग अलग अथॉरिटीज को। नए नियम में किसी नॉमिनी के रजिस्टर नहीं होने और कोई लीगल एविडेंस उपलब्ध नहीं होने संबंधी आदेश भी शामिल हैं। नए नियम में किसी मृतक के निवेश को उसके उत्तराधिकारी को भुगतान करने से पहले अथॉरिटी को कितना इंतजार करना चाहिए का भी जिक्र किया गया है। नए नियम के मुताबिक कोई उत्तराधिकारी सर्टिफिकेट या विल यानी वसीयतनामा की कॉपी या मृतक की संपत्ति का कोई पत्र नहीं मिलता है तो आगे बताई गई अथॉरिटीज के पास यह अधिकार है कि व्यक्ति की मौत के छह महीने बाद बिना किसी कानूनी सबूत के पैसे के दावे को स्वीकार कर लें। तो चलिए, कौन सी अथॉरिटी के पास कितने पैसों तक मंजूरी देने का अधिकार दिया गया है नए नियमों में? तो देखिए, अगर पांच हजार रुपये तक मृतक का पैसा पास कराना है तो टाइम स्केल डिपार्टमेंटल सब पोस्टमास्टर्स को ये अधिकार दिए गए हैं। दस हजार तक का रुपया अगर है, पांच हजार से दस हजार तक का, तो lower selection grade PM grade one में सब पोस्टमास्टर्स को अधिकार दिए गए हैं ये पैसा जारी करने का। अगर दस हजार से लेकर के पच्चीस हजार तक का मामला है तो हायर सिलेक्शन ग्रेड सभी नॉन गैजेटेड या पीएम ग्रेड टू और थर्ड में सब postmasters, deputy postmaster, postmasters को अधिकार दिए गए हैं पैसे जारी करने के। पच्चीस हजार से लेकर अगर एक लाख रुपए तक के जारी करने हैं तो ये अधिकार पोस्ट ऑफिस के डेप्यूटी पोस्टमास्टर्स पोस्टमास्टर्स या सीनियर पोस्टमास्टर पोस्टमास्टर्स या डेप्यूटी चीफ पोस्ट मास्टर्स या सुपरिटेंडेंट या डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट सभी गैजेटेड ग्रुप बी को अधिकार दिया गया है। अगर मामला एक लाख रुपए से लेकर के ढाई लाख रुपए तक का है तो इसका अधिकार जीपीओ हेड ऑफिस में chief post masters, post office के सीनियर सुपरिटेंडेंट्स सभी गैजेटेड ग्रुप ए अधिकारी को अधिकार दिया गया है। अगर मामला दो लाख पचास हजार से लेकर के पौने चार लाख तक का है तो ये अधिकार डायरेक्टर हेडक्वार्टर या रीजनल डायरेक्टर्स या डायरेक्टर जीपीओ को दिया गया है।
और अगर मामला पाँच लाख रुपए तक का जारी करने का है तो ये अधिकार चीफ पोस्ट मास्टर्स जनरल या पोस्ट मास्टर्स जनरल को दिया गया है। तो ये आप नोट कर लें, आपके लिए काफी अच्छी खबर है। आपको बता दूं कि भारतीय डाक विभाग द्वारा इस संबंध में 20 मई 2019 को आदेश जारी किया गया है। डाक विभाग का आदेश तत्काल प्रभाव से लागू हो गया है। नए नियम सभी कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस यानी सीबीएस और नॉन सीबीएस पोस्ट ऑफिस के लिए भी लागू हैं। तो दोस्तों, आज इतना ही। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।